इसराइल पर हमला करने के बाद अब इरान मिडलीस से निकल कर अमेरिका की चोख़ट तक पहुँच गया है। क्योंकि इरान लगातार मिडलीस से लेकर लैटिन अमेरिका तक अमेरिकी विरोधी गुटों की अगवाई कर रहा है। लेकिन मिडलीस में इरान का ये नया एर डिफेंस सिस्टम इसराइल और अमेरिका के लिए एक बड़ा खत्रा बन सकता है। क्योंकि इरान के अधिकारियों ने ये दावा किया है कि ये एर डिफेंस सिस्टम अमेरिकी स्टेल्थ लड़ाकु जेट्स को इंटरसेप्ट कर सकता है। इरान का दावा है कि ये रूस के S-300 मोबाइल लॉंग रेंज मिसाइल सिस्टम और अमेरिका के पेट्रियट एर डिफेंस सिस्टम के बराबर है। आपको बता दे कि 17 अपरेल 2024 को मिलिटरी परेड के दोरान इरान ने इस एर डिफेंस सिस्टम को पूरी दुनिया के सामने पेश किया था। और ये हथियार ऐसे समय में सामने आया है जब इरान और इस्राइल में तनाव बढ़ता ही जा रहा है। और इरान को इसराइल के हवाई हमलों का डर भी सता रहा है। लेकिन अब इरान ने बवार 373 को लेकर दावा किया है कि ये रूसी S-400 मिसाइल सिस्टम से भी ज्यादा शक्तिशाली है। लेकिन इरान का सबसे बड़ा दावा ये है कि अमेरिका के स्टेल्थ फाइटर जेट्स को इंटरसेप्ट कर सकता है। इरान का कहना है कि ये पाँचवी जनरेशन के लड़ा कु जहाज जैसे लौखीड मार्टिन्स F-35 लाइटनिंग को भी इंटरसेप्ट कर सकता है। इसको लेकर इरान की न्यूज अजेंसी Special Operation Forces Report यानी SOFREP का कहना है कि अतिरिक्त रूप से इरानी सूत्रों ने बताया कि बवार 373 अपग्रेड़ेड वर्जन में इसकी टारगेट डिटेक्शन ताकत और ट्रैकिंग काबिलियत को और ज्यादा बढ़ाया गया है। जिससे ये एक बार में 100 टारगेट्स को चिनहित कर सकता है और ये सायाद 4B मिसाइलों से कई खत्रों पर एक साथ हमला कर सकता है। वहीं इरानी सेना की वेबसाइट में बावार 373 की रेंज 299 किलो मीटर से ज्यादा बताई गई है और ये 120 किलो मीटर तक की उंचाई तक पहुंच सकता है। लेकिन इस सब के बीच बड़ा सवाल अमेरिका के उन प्रतिबंधों का है जो इरान पर लगाए गए हैं और इन प्रतिबंधों के बावजूद इरान लगातार अपनी सेन्ने ताकत को और मजबूत कर रहा है। और इसमें रूस और चीन से आने वाली टेकनोलोजी की सबसे बड़ी भूमिका है जो इरान को इन खतरनाक हत्यारों को बनाने में मदद कर रही है।